हाई वीवर्स कैसे आप सब मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ और आप सब के आप बारिश बहुत तेज ही होगी हमारे आप बहुत तेज बारिश हुई है और मैं तो बहुत ना ही जैसे कि आप योगों ने हमारा कल के एपिसोड डिकट है जिसमें हम गाड़ी में गाई थी मैं और मैंने आपको दिखाता कि किती तेज बारिश हो दिया है वैसी आज तो नहीं हुई बादिश हो सकता है कि अभी हो जाए तो कि अभी तो ग्यारा बज सब ठीक है मारेश अट को पता है ना कि कि अल किया हुआ है किया हुआ जुकीarner कितनी तेज बारिश हो जोग गेना के आपके घर में भी बारिशाहिए गीनWeb लोडबार अबत कर्क या को ... अटोँ भी और वे बहुत डर लगा कितना थंदर σट्रण था ना कतनी बिजली खड़ती खड़कड़rete करक दो खड़कड़कड़торов ग्रोला टो लॉगला मैंने तो हर खड़कड़ाट तब इस्टफर था यह क्या क्या है मैं बेक्रांड मुजिक बना रहा था मैं पतल आ था हविस्कुल करेद उँख करें वह क्या आप एपड़ार Рो ऐसे बिच्छनिक अभास यह सबस्वे ख़ती है पारिख में नहाय था लेकिन पते क्या बहुत नुख्सान हुआ है पते क्या बहुत लोगों कोना घरों में पानी गुस गया कितने लोग मर भी गए कितने पानी में बह गए बिल्कुल सलाब जैसे सूरत हो गई है कराची की अब क्या करेंगे महरेश दुआ करना चाहिए हम सबको अपने गुनाहों की माफी मंगनी चाहिए अच्छा तो आज में आपको बताउंगी तोपिक tho के बाते बहुत सारी हो चुक है आज हम नशत हमने जितने भी एपिसोरे बनाए हैं उन एपिसोरसमे जितने भी पींच्वाatu है जैसे की में हााँ हा सटचु है मीनियन है तो आज हम इन सबसे बारिश के बारे में सवालाग पूछेंगे है है हाँ तो हम बोले तो आज हम उन सबसे बारिश के बारे में और ये भी पूछेंगे के अभी अभी जो हमने 14 गस बनाया था अपने पाकिस्तान डे का उसकी साल के रहा बनाई थी ना है ना मेरी है ना है ना है ना और हम सबने कहा था हमें पाकिस्तान से बहुत प्यार है हम पाकिस्तान के बहुत अच्छे बच्चे बनेंगे और हम उसके खिदमत करेंगे तो अब वक्त आया है उसके लिए कुछ करने का जब कोई भी मुसीबत में हो और अगर उसकी मदद की जाए तो ही सची मुहबत होती है मैंने कहा थाना कि एक दिन की मुहबत नहीं होती है अगर आपको अपने मुल्च से मुहबत है तो उस पे आने वाली हर मुश्किल पढ़शानी में आपको खड़ा होना पड़ेगा तनो पानी में दूबे पड़े हैं तो हमारे क्या काम होना चाहिए अपने पाकिस्तान से सची मुहबत के लिए बताओ बताओ дो बताओ जो लोगों के घरों में पानी आगे उनकी मदद करें और इलापके उनके गटर बंद है जो लागों के गटर खुल गए हैं और उसमें से भी पानी आ रहा है और सब मेक्स पानी हो रहा है और गटर की सफाई करें ताकि लोगों की मुश्किला अच्छा युवासाई हो पर उन लोगों को महफूद जगाँ पर पहुचाएं जिनके घर में पानी आ गया है जिनकी जो प्यां बह गई गई हैं और जो बहुत तकलीफ में हैं जिनकी आख खाने पीने को कुछ नहीं है तो अब हमें अपने पाकिस्तान से सची महबत करने का वक्त मिला है हमें उसके ल बवाएं बहुत शुक बहुत जल्दी सुनता है अच्छा शेकिन पीन टूप हुचो का कुछ के मैंने क्या करना है रा सुटी कोप कमा है मायक물ा अधे का आगम माहित माईट्र पाकिस्तान द्पा गया अच्छा यू तो आप बारें इं इंटर्वीव की तो शẻक्यों सच्य कुछ कर सकता हूँ, मैं अपनी हैचित की मताबि उन लोगों के घरों में राशन तो जा सकता हूँ, जिनके घर में बह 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 गए हैं और जिनके घर में पानी आ गया है और मैं ये कर सकता हूँ कि मैं अल्ला को राजी कर सकता हूँ मैं अल्ला के सामे रोरो के दुआ मांगूंगा हर उसान के लिए कि वो जो है वो अल्ला उस पर से अजाब हटा दे और हम पर से अजमाईश खुतम कर दे और मैं जो हूँ वो जहां तक हो सकेगा मैं जहां देखूंगा कि किसी को मेरी मदद के जरूरत है मैं उसके मदद करने पहुँच जाऊंगा चाहे जिसम से, चाहे दौलत से, चाहे दुआ से हर तना से मैं उसकी मदद करूँगा और एक अच्छा पाकिस्तानी बन के रहूंगा मैं और अपने मुल्कों किसी मुसीबत में का साथ नहीं छोड़ूँगा बलके डट के रहूंगा अगर मेरे पास पैसे नहीं है, तो मेरे पास हिम्मत है अगर मेरे पास हिम्मत नहीं है, तो मेरे पास दौा की ताकत है मैं किसे से भी अपने मुल्क लिए कुछ भी कर सकता हूँ वेरी गुड तो अप सच्चु ने तो अपने बारे में बता दिया जो क्या क्या कर सकता है हमारे मुल्की के लिए अब हम और पपिट्स के बारे पूछे तो सबसे पहले हम बुलाएंगे किला उनको सच्चु बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ एक हो जाएं, मिलकर काम करें, जिसके पास जो है, वो अपने मजबूर दोस्तों के लिए, भायों के लिए, कुछ ना कुछ जरूर हिस्सा डाले, चाहे वो दुआ ही सही, या अपने हिस्से का थोड़ा सा खाना उनको पहुचा दे, या जो अदारे अच्छे से काम कर रहे हैं उनकी माली और खुराख से मदद कर दे, और जो खुले अस्पान पे इस वक्त सो रहे हैं, उनको कोई महफूस मुकाम दे दे, अगर तुछी के पास दो तीन जगाएं ऐसी हैं, जो खाली पड़ी भी हैं, वो उनको उसमें ठेराने का बंदोबस कर दे, क्योंकि बहुत सारी दे लोग हैं, जो पानी घर में बुसने की वज़ा से ना, महरेश, बाहर सो रही हैं, च्छटों पे सो रही हैं, तो हमें चाहिए कि इस वक्त हम अपने महबबत को जाहर करें, अपने मुल्क की महबबत को, जिसके लिए हमने एक दिन इतना इतना जश्शन मनाया, अब हमें उसको साबित करना है कि हम अपने मुल्क से कितनी महबत करते हैं और इसके लिए हमें अपने मुल्क की बुराई नहीं करनी है हमें अपने मुल्क को दूसरों के आगे बुरा नहीं कहना है बलकि यह साबित करना है कि हम एक हैं और एक होकर हर बुराई को खत्म कर सकते हैं चाहे वो अस्मारी आपत हो चाहे वो किसी तरह से भी आपता है हम मिलकर उसका मुकाबला करके अल्ला को राजी कर सकते हैं यही कर सकते हैं हम लोग महरेश और मैं भी यही करूँगा मेरी मदब जिसको होगी मैं जाके खरब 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 उसकी मदद करूगा ओके पिन्टू भाई तो आपको जो कहना था पाकिस्तान के बारे में वह आपने कहे दिया एक बात और बोले I love Pakistan, love Pakistan, Pakistan जिंदा मौर्ड very good तो आपको और कुछ कहने हैं पाकिस्टान के बारे में आई लॉफ पाकिस्तान चले, अल्ला हाफिस अब बारे हैं मीनियन को बुलाने की तो मीनियन के लिए वेलकम करते हैं हम क्लैपिंग से असलाम अलेकुम महरे वालेकुम असलाम मीनियन हम आपसे सवालात के बारे में पूछने चाहते हैं वो ये सवालात हैं कि पाकिस्टान में आपको पता कि कितना सारा पानी भरा है हर जगा पानी पानी है और लोग इतनी परिशानिया हो रहे हैं न्यूस चैनल में आ रहे हैं बहुत परिशानी है मैं भी अभी बहुत मुश्किल से आया हूँ यहाँ हाँ तो आप कुछ कहना चाहेंगे वीवर्स के सामने बिल्कुल ऐसे वक्त पर हर एक को एक हो जाना चाहिए और अपने मुल्क के लिए जो कुछ कर सकते हैं करिए अगर पैसे हैं तो पैसो से अगर ताकत है तो ताकत से अगर दौाएं हैं तो दौाओं से और अबादत से अपने रब को अपने अल्ला को गिर्गड़ा कर राजी करिए और अपने मुल्क के लिए अपनी मुहबत का किसी भी तरह से इजहार करिए यही तो वक्त है अपने मुलक को महबत दिखाने का ना कि जंडे लहरा कर गीत गा कर और बस एक दिन मना कर ना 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 यह वक्त है हम सब के लिए चाहे वो बच्चे हो चाहे वो खवातीर हो चाहे वो मर्द हो उन सब को अपने मुल्क के लिए कुछ ना कुछ हिसा डालना होगा हकूमत पर मत छोड़ें बलकि खुद भी कुछ करें कुछ मदद कर दें किसी को खाना पहुचा दें किसी को चादर तक पहुचा दें अगर आपके पास कोई जगा है जो खाली पड़ी हुई है उन लोगों को वहाँ पे ठेरा दें ताके बिचारे खुले आस्मान तले बारिश के लिए बारिश में भीटते ना रहें और बिमार ना हो उन दवाइया दे दें जो बिमार हैं उनको दवाइया पहुचा दें बस यही वक्त है मिलकर काम करने का और लोगों को बाते करने दें जो हमें बढ़का रहे हैं जो हमें गलत दरास्ते दिखा रहे हैं और हमारे मुलक को बुरा कह रहे हैं और ये और वो उसको खतम करें इस वक्त काम करें सिर्फ काम करें और इंसानियाद के लिए और अपने मुलके हरी बंदे के लिए काम करें क्यों महरेश? हाँ मीनियन ओके ओके मीनियन आपने जो कहना था हुआ आपने कह दिया अल्ला हाफिस अब हम बुलाएंगे मिली दा टरकी को क्लैपिंग करें हेलो मिली दा टरकी हेलो कैसे हो महरेश मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ मिली डटरकी कितनी बारिश पड़ी थी ना इतनी मुश्किल से आई हूँ मैं हाँ मिली डटरकी हम आपसे एक सवाल पूछने जा रहे हैं कैसि आपको पता एक पूरी दुनिया में कितना पानी जमा हुआ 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 और छो कितने प्रिशान हो रहे तर आपकुछ कहना चाहेंγी कराची में ना जी फ़िरे माकिस्तान में हाँ जहाँ जहाँ बारिश हो रही है माः पानी तो खड़ा हो ही रहें बलकि अग्तो आपने सेलाग के सुरत पी आ गई है लेकिन क्या करें अल्ला जो करता है वो अपने बन्दों के अजमाईश के रिए करता है और इस वक्त भी मेरे मुल्क मे जमाईश के लिए horrific है क्योंकि मुसलमाईश भेशता है और ये ऑजमाईश हमारे लिए एक होने के लिए भी आई है इस वक्त अगर हम लोग एक हो जाते हैं तो हम कभी भी पीछे नहीं जा सकते हमें मेनत करनी होगी अपने मुल्क के लिए हमें अपने मुल्क के लोगों के लिए कदम उठाना होगा हमें उनके लिए कुछ करना होगा कुछ करना होगा, कुछ करना होगा, लेकिन बातों से नहीं, काम से करना होगा, चाहे वो दौलत से करें, चाहे वो ताकत से करें, चाहे वो अपनी दौन से करें, लेकिन करें, और अपनी जहां तक ताकत हो, अपने बहन भाईयों की मदद करें, उनको घर दे दें, उनको छट करने को तैयार हूं मैं हर ताना से करूंगे अपनी मुल्की खिनमा थैंक यू मिली टर्की आपने भी बहुत अच्छो है पाकिसान के लिए उसके लिए थैंक यू थैंक यू अला हाफिस यह पीस तो मिली टर्की ने भी बोल दिया अब हम बुलाएंगे मेरे फ्रीविट एक्टर को मतला मेरे फ्रीविट पॉपिट को वो है बच्चू स्वालिकू मापी वालेकूम असलाम बच्चू क्या कर रहे थे मैं मैं बस सोच रहा था कि मैं भी कुछ बोलू अपने मुल्क क लिए ये जो भी Hiいつ-अधिवारी शोई ना कि लिए हाआ तो आप बोले वीवे territас के सामने जी जी मैं चाहताँ हूँ के मैं अपने मुलक दिए कोई ऐसा काम करहूं जिससे मैं अपने मुलक ले कुछ पूझ कर सकूं है ना आपी हाँ और वो बता है जो वो आगे न पानी लोगोंके गर मैं और लोगोंwright दोरीं उसके बारे मेंने कुछ मोह भी बूले मेरे दोस्त है ना उनके दो तीन घर में पानी आ गै वो बिचारे चटों पर सो रहें तो पता क्या मैरे मम्मा उनको रोजका रही है और ना मैंने ना अपने कुछ कपड़े भी उनको दे दिये हैं और मैंना उनको रोज जाके ना पूछता हूं कि उनको किसी ची की जरूरत तो नहीं है वेरी गुड बच्चू येज, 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 और आप लोगों को भी चाहिए आप भी अपने लोगों की मदद करें अपने मलक की लिए बुरे वक्त में उनका साह देए ब्लीज ऑके बच्चू थैंक्च यू ज post ने बहुर्णी जह दो आपने बला किसका नाम है ? देख ले.. पींकू । दा गरेट वेर गुर्ड पींकू । अश्लाम अलेकूं मैरेश वाले कम असलाम । कितनी खतरनाग बारेश हुई है हां तो आज हमेном को पिंकू पानी पानी हो गया लोगों बहुत मुश्किलात हो और ये लोग डूब रहें मर रहें तो आप उसके बारे में कुछ कहेंगे वीवर से बिल्कुल यही तो वक्त हमें अपने मुल्क से महपत को दिखाने का इस वक्त तो हर बच्चा हर जवान हर बुड़े को खड़ा हो जाना मौल से ताकत से अपने अकल से अपने दौाओं से जरूर अपने मुल्क को अपने शेहर को दुबारा से चाहिए कर देंगे और वहाँ पानी कभी नहीं जमा होने देंगे हाँ जरूर जरूर करेंगे हम जरूर करेंगे वे अगर पिंकू आपने आपने भी कुछ किया होगा हाँ पिंकु जो लोग मुश्किल में थे उनको मैंने खाना दिया, कपड़े दिये, पीने को दिया वो सब चीज़ है ना उनके पाष पीने का पानी है ना कपड़े है तोकि उनके घरों में पानी यह मह हो गया ना लोग को च्छतों में बिचारे सो रहे हैं कोई कहां सो रहा है कोई footpark पेठा हुआ है और किसी के पाद तो दवाईयां भी नहीं हैं तो जिसके पाद जो हो उनको दे सकता है और अपने मुल्क के लोगों की मड़त कर सकता है यही जज़बा है हमें पाकिस्तान से महभबत को करने का और दुष्पनों के एरादों को नाकाम करने का जो इस मुख हमें इस कमजोर समझ रहे हैं उनको हमें दिखाना होगा कि अगर हम एक हो जाएं तो हम बहुत बड़े हो जाते हैं अच्छा पिंकु थेंक यू अगर वो आपको पते हैं न कि बहुत से लोगों के घरों में दवाईयां पहुचाई है चादरे और तक्ये और मैंने चोचोटे खुराग के पैकिट बनाए और अपने पप्पा को साजा के उनके घरों में पहुचाई है वेरी गुड ये मैं पूछना जाती है कि आप वीवर्स के सामने बताएंगे कि वो बोलेंगे कि पूरी दुन्या में पानी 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 हुआ है तो आप कुछ कहना चाहिएंगे हाँ हाँ मैं यही कहुँगा कि अभी अभी जो हमारा काम है वो यही है कि पहले हम उन लोगों की मदद करें जो इस वक्त मसीबत में घर चुके हैं और इस आस्मानी आफ़त से हमें अल्ला से दौा मांगनी है कि ऐ ला ए इस तना की आफ़त कभी भी किसी भी मुसल्मान के पढ़ेगी अल्ला को राजी करना पढ़ेगा और उन लोगों की खूब मदद करनी पढ़ेगी जो इस वक्त हमारी मदद के लिए होए पुकार रहे हैं चाए हम माल से कर लें चाए हम अपने हातों से कर दें या हम अपने घरों से कोई चीज उनको पहुचा दें बस यही व होगा ताके आएंदा कभी कभी ऐसा ना हो क्यों मेरिश हां मिल्कू दा मिल्क येस तो फिर ठीक है मैं अपने मुल्क के लिए दिल जान से महब्बत करके और उसके लिए काम करके दिखाऊंगा आप भी करोगी ना मेरिश हां मिल्कू ओके हम सब दूआ करते हैं कि ए अल्ला हम पर अपने रहमतों की बारिश बरसाना और हम पर ये जो आजमाईश आई है उससे हमें जल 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 निकाल दे और हमारे मुल्क को फिर से बहुत बड़ा और तरक्की आफ्टा बना दे आमीन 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 अच्छा मिल्कू ठैंक यू यो वेलकूम बाई बाई ये थे वो सब पपेश जिनको आप लोगों के बहुत कुछ कहना था तो कि आज हमने वीडियो बहुत लंबी बनाई है तो कि हम सब पपेश के मुंग से सुनना जाते हैं कि वो लोग क्या चाते हैं कराची के लिए ऐसी आप सब भी चाते हो कि कराची बड़ा हो और अच्छा हो जिसको पर बारिश का पानी नालों में गया है और पानी को रास्ते से खत्म हो यह सब तो सब चाते हैं पूरी दुनिया मतलब पूरी कराची डूबी होई है वो चाहती है कि लोगों को ज़्यादा परशानी ना हो आप सब भी है तो कमेंट से हमें बहुत बड़ी वीडियो से बनाई ह आपको बोल ले थे कि जो अंकल उठाते ना पानी उसमें से नालों से कच्रा साफ कर दे पानी हटा दे ताकि बारिश का पानी अंदर चला जाए और का मुझे रास्ते से तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे शेयर कर दे सब्सक्राइब कर दे और ब